Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज है थर्टी फर्स्ट दिसंबर और ये ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर ख़त्म हो रहा है और ये 2020 जो साल रहा है ये बहुत ज़्यादा चैलेंजेस से भरा हुआ था। पेंडेमिक भी आया और काफ़ी लोगों की अनफॉर्चुनेटली जॉब भी छूटी, कुछ लोगों का बिजनेस पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया, कुछ की फिर सैलरी भी कट डाउन हो गई। और ड्यूरिंग दिस पीरियड इतना बड़ा फॉल आया मार्केट में भी कि काफ़ी लोगों के बहुत सारे नुकसान भी हुए और ख़ास तौर से उन लोगों के जिन लोगों ने एफ एंड ओ में बहुत ज़्यादा काम किया हुआ था, तो उन लोगों के अकाउंट्स माइनस में भी माइनस में भी गए। मतलब पहली बार एक चीज़ देखने को मिली कि जो क्रूड है, क्रूड माइनस में बंद हुआ। मतलब इस चीज़ का किसी ने वर्ल्ड में आज तक सोचा भी नहीं था कि कोई चीज़ माइनस में भी बंद हो सकती है। माइनस में बंद हुआ यानी कि जेब से पैसे देने पड़े एक्स्ट्रा अलग से। तो ये 2020 बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग रहा है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें सीखने को भी मिली हैं। और सीखने को ये मिली है कि अगर हम बहुत अच्छी कंपनीज में, बेटर कंपनीज में अगर हम पैसा बनाकर लगाते हैं और उसको डाइवर्सिफाई करके लगाते हैं और लगाकर उसको बैठते हैं, तो अगर पेंडेमिक आता भी है ना तो फाइनली चीज़ नीचे से ऊपर चली जाती है। तो ये एक लर्निंग पॉइंट है और मैं इस चीज़ को काफ़ी टाइम से कहता हूँ, बहुत लंबे टाइम से इस चीज़ को कहता हूँ कि मार्केट में निफ्टी के लेवल्स को देखना हमें छोड़ देना चाहिए और टीवी को और इवेंट्स को बहुत ज़्यादा हमें इंपॉर्टेंस नहीं देनी चाहिए। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि हमें ये नहीं पता होना चाहिए कि आसपास क्या हो रहा है, लेकिन इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि अगर किसी न्यूज़ के बेस पर किसी कोई स्टॉक प्राइस बहुत ऊपर चला गया है तो ऊपर उस चीज़ को ना पकड़ा जाए, और अगर किसी न्यूज़ के बेस पर बहुत अच्छी कंपनी एकदम से क्रैश हो गई है तो क्रैश होने के बाद उसको ना बेचा जाए। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। लेकिन इस चीज़ को हम तभी कर पाते हैं जब हम सिर्फ और सिर्फ अपने पैसों पर काम कर रहे होते हैं, अपने पैसों से काम कर रहे होते हैं। और फ्यूचर एंड ऑप्शंस में इस चीज़ को नहीं कह सकते, हम बिल्कुल नहीं कह सकते कि स्टॉप लॉस नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि अगर एफ एंड ओ में स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे तो हमारा नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है। लेकिन अगर हम Swing trading करते हैं, पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं और सिर्फ और सिर्फ अपने पैसों से ट्रेड करते हैं और वेल डाइवर्सिफाई करके ट्रेड करते हैं ना, तो अगर मार्केट नीचे भी चली जाए तो घबराने की जरूरत नहीं है। वहां पर हमें स्टॉप लॉस लगाने की एक्चुअल में जरूरत नहीं होती, क्योंकि स्टॉक मार्केट में प्राइसेस को नीचे लाया जा सकता है लेकिन नीचे रोक कर रखा नहीं जा सकता, वो इमीडिएटली ऊपर आ जाती है। तो ये मेरा कहना है। मैं आज जो अपनी ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद है वो ये है कि मैं आपको एक सिंपल एक चार्ट पैटर्न ऐसा दिखा सकूं जो आ, मैंने एक्चुअल में एक तरीके से फुल प्रूफ देखा है। बस देखने, बस हमें उसमें साथ में चूज करने की क्या जरूरत है कि कंपनी में हमें हमेशा एक मोटा मोटा आइडिया ये होना चाहिए कि ये कंपनी अच्छी है और फाइनली ऊपर चली जाएगी, तो आ, उसका मेन बिजनेस हमें समझ में आ जाए। और ये चार्ट पैटर्न एक जो बिल्कुल सिंपल सा चार्ट पैटर्न है, अगर इसके बेस पर हम ट्रेड कर लें डाइवर्सिफाई करके, तो आ, वो बिल्कुल साफ साफ नजर मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि उसके रिजल्ट्स क्या हैं। मैं इस चीज को मैंने अपनी एक वेबसाइट पर बनाकर, अगर आप मेरी वेबसाइट देखोगे tradingwithvivek.com, आप जाके सर्च करोगे तो इसमें मैंने दो पोर्टफोलियो, मॉडल पोर्टफोलियो डाले हुए हैं। One is the swing trade, one is the large cap model investment portfolio and second है मॉडल ट्रेडिंग पोर्टफोलियो। इसको बनाने का जो मेरा पर्पस था वो यही था कि मैं आफ्टर सम टाइम आपको दिखा सकूं, बता सकूं कि अच्छी कंपनीज में एक सिंपल, आ, आ, आप अगर सिंपल एक पैटर्न को पकड़ते हैं और उसको होल्ड करके चलते हैं, डाइवर्सिफाई करके चलते हैं और बीच में बहुत ज्यादा कुछ नहीं करते, तब भी कितने अच्छे पैसे बनते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं। ये मैंने थर्ड ऑफ जुलाई को बनाया था और थर्ड ऑफ जुलाई को जब निफ्टी का प्राइस 10,607 था तब भी काफी लोग इस चीज को कह रहे थे कि निफ्टी तो बहुत ऊपर आ गई, अब इसमें और ऊपर जाने की गुंजाइश नहीं है। जैसे कि अभी भी कह रहे हैं 12,000 पर थी निफ्टी तब भी लोग यही कह रहे थे, 11,000 थी तब भी यही कह रहे थे और 11,500 थी तब भी यही कह रहे थे। लेकिन ऐसा है नहीं, अभी 13,981 पे आज निफ्टी क्लोज हुई है और 10,607 पर थी। पिछले 6 मंथ्स में निफ्टी 31.81% का ग्रोथ दिखाया है और उसके बाद में इतनी स्टीप रिकवरी बहुत रेयरली देखने को मिलती है, लेकिन ये बहुत स्टीप रिकवरी थी। और वो रिकवरी का रीजन भी था कि मैं जैसे अभी कह रहा हूं कि मार्केट को नीचे ले जाया जा सकता है लेकिन नीचे रोक कर रखा नहीं जा सकता, वो ऊपर जरूर आती है। और अभी जो मैंने ये पोर्टफोलियो बनाया था, this was the एक पर्टिकुलर चार्ट पैटर्न के बेस पर ये पूरा पोर्टफोलियो था। 10 शेयर्स थे और 10 ही मुझे चूज करने थे, अदरवाइज इस तरह के चार्ट पैटर्न पर बहुत सारे स्टॉक्स अक्सर मिल जाते हैं। तो इस तरह के चार्ट पैटर्न्स पर बहुत ज्यादा मतलब स्टॉक्स की कोई कमी नहीं होती, हमें सिर्फ सिस्टमेटिक अप्रोच पर काम करना है। तो 10 शेयर्स मैंने उनमें से ऐसे ही चूज किए थे। और ऐसे ही मैं आपको बता दूं कि इतने सारे स्टॉक्स अवेलेबल थे कि मैंने बजाज कंज्यूम बी से ये मैंने अल्फाबेटिकली ये चूज किया हुआ था, सॉर्ट किया हुआ था और सिर्फ मैं आई, आई तक ही पहुंचा था और मुझे 10 स्टॉक्स मिल गए थे। और ये अभी भी ऐसा ही है, अभी भी इतने ही स्टॉक्स मिल जाते हैं। इस तरह के चार्ट पैटर्न्स की कभी कोई कमी नहीं है। ऐसा नहीं है कि उस टाइम पर मार्केट गिरी हुई थी तो ये चार्ट पैटर्न्स बहुत ज्यादा बने हुए थे और अभी कम है, अभी भी इतने ही अवेलेबल हैं। आप इनको सर्च करना, मैं आपको बता देता हूं। तो अब इनमें हमारा रिजल्ट्स क्या आया कि बजाज कंज्यूमर तब से 47.59% अप है, BSF 31, Berger paint 50%, blue star 60%, Cera 54%, coal India वहीं का वहीं है। तो जैसे मैं सरकारी कंपनी को लेकर अक्सर कहता हूं कि बहुत ज्यादा दम नहीं रहता, तो अभी वैसे मैंने पिछले कुछ टाइम में सरकारी कंपनीज को लेकर 2-3 वीडियोस बनाई है जहां पर मुझे अच्छा खासा स्कोप नजर आता है। अब कोल इंडिया ने परफॉर्म नहीं किया, लेकिन ठीक है, माइनस में ये भी बेचारा नहीं है। जिलेट 12% अप है, ग्लैक्सो 10% अप है और गॉडफ्रे फिलिप माइनस वन परसेंट है। आईएफबी इंडस्ट्रीज 180% अप है, 180% का गेन है तब से अब तक। 415 पर ये हमने तब ऐड किया था और 1168 है and on an average this is 44.77% और निफ्टी ने 31.81% का गेन दिया है, तो 31% ज्यादा है।
सॉरी थर्टीन परसेंट का आ, ये आउट परफॉर्मेंस है, थर्टी वन परसेंट निफ्टी ने दिया है, फोर्टी फोर परसेंट इस पोर्टफोलियो ने दिया है। और अगर हम मैं एक एक करके सारे चार्ट पैटर्न्स आपको दिखाऊंगा कि किस बेस पर वो सिंगल चार्ट पैटर्न था सब में उसको पकड़ा, उसके बेस पर इसको आ, आ, इसको ऐड किया पोर्टफोलियो में और उसके बाद में उसको चलने दिया। सिक्स मंथ्स में इतना गेन है। और जब हम सिक्स मंथ्स में इतने गेन की बात करते हैं तो अगर हम सभी अपने पोर्टफोलियो को देखें ना तो वेरी रेयरली आपको दिखेगा कि कुछ ही लोगों ने कंसिस्टेंटली मतलब एक चीज को पकड़ के रख के फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव परसेंट का गेन शायद आया हो, बहुत ज्यादा गेन नहीं आता है। इवन दो यहां से स्टीप रिकवरी आई है, लेकिन फिर भी जो डर है ना, वो डर इंसान को पीछे रोक के रखता है कि और वापस से गिर जा, गिर गया तो, फिर से गिर गया तो, फिर से गिर गया तो। देखो ये फिर से गिर गया तो क्या होगा, अगर बोरोड मनी है तो ऑफकोर्स नुकसान होगा, एफ एंड ओ है तो बहुत ज्यादा नुकसान होगा, लेकिन अगर आपका अपना पैसा है ना तो फिर से गिर गया तो फिर से वापस आ जाएगा, इसमें डरने की कौन सी बात है। तो यहाँ पर बजाज कंज्यूमर, मैं आपको एक एक करके चार्ट पैटर्न्स दिखाता हूं। देखो बजाज कंज्यूमर यहाँ पर जब सिलेक्ट किया था तो जुलाई में ये पोर्टफोलियो बना था। मैंने सिंपल सिर्फ एक सिंगल सा चार्ट पैटर्न लिया था जिसको मैं राउंडिंग पैटर्न कहता हूं। जब भी फॉल राउंडिंग शेप में होना उसके बाद में रिकवरी आती है, तो ये राउंडिंग था, इसमें रिकवरी आई, बजाज कंज्यूमर हमने देख लिया। और इसके बाद में बीएएसएफ में आपको दिखाता हूं, बीएएसएफ की भी मैं जुलाई की ही बात करता हूं, सेम टाइम पर ये सेम ही था कि यहां पर ये राउंडिंग फॉल था, ये पकड़ा और यहां पर रिकवरी आ गई। उसके बाद में यहाँ पर ये बर्जर पेंट है, बर्जर पेंट में सेम सीन था, ये राउंडिंग फॉल था, यहाँ रिकवरी आ गई। उसके बाद में हम नेक्स्ट लेकर चलते हैं ब्लू स्टार, ब्लू स्टार में सेम सिनेरियो था, उससे पहले ये राउंडिंग था यहाँ पर, उसके बाद में रिकवरी आई, उसके बाद में एक और राउंडिंग बना, उसके बाद में और रिकवरी आई, उसके बाद में एक और राउंडिंग बना। ये राउंडिंग का बहुत बड़ी पावर है और आप देखोगे ना यहाँ पर राउंडिंग अभी भी बन रहे हैं, ये राउंडिंग की पावर बहुत बड़ी है। तो यहाँ पर फिर से राउंडिंग पकड़ा था, उसके बाद में ये ऊपर गया। फिर हमने नेक्स्ट चार्ट लिया, नेक्स्ट चार्ट में सेरा सैनिटरी वेयर, और सेरा सैनिटरी वेयर में इसमें राउंडिंग था, यहाँ पर इसके बेस पे इसको पिक किया था। फिर उसके बाद में एक और राउंडिंग बना, फिर उसके बाद में इसमें अच्छी खासी रैली आ गई। और मैं नेक्स्ट लेकर चलता हूँ कॉल इंडिया। कॉल इंडिया में उतना अच्छा राउंडिंग कहीं था ही नहीं, पता नहीं किस गलती, ये this was a mistake कि जिसको लेकर पकड़ा था इस चार्ट को, तो राउंडिंग एज सच था नहीं और पकड़ लिया, तो फिर उसका हर्जाना भी भुगतना पड़ रहा है कि इसने कोई परफॉर्म नहीं किया। अगर इसके बदले दूसरा कुछ अच्छा राउंडिंग लिया होता तो शायद अच्छे पैसे बने होते। एक यहाँ पर ये जिलेट राउंडिंग है, इस जिलेट राउंडिंग में जो नीचे की जो ये डिप है, इस डिप को मैं हमेशा अच्छा मानता हूं कि अगर राउंडिंग बनते बनते बीच में एक डिप आया और डिप वी शेप रिकवरी साथ के साथ एकदम से ऊपर आ गई तो वो एक अच्छा राउंडिंग होता है। तो ये वहां पर राउंडिंग था। उसके बाद में बहुत सारे राउंडिंग इसमें लगातार बने हैं। ये एक छोटा सा राउंडिंग था, फिर उसके बाद में एक और राउंडिंग यहाँ पर ये बना, ये एक अच्छा राउंडिंग है, और उसके बाद में एक और राउंडिंग यहाँ पर बना है, ये एक अच्छा सा राउंडिंग है। तो इसमें अभी भी बहुत गुंजाइश है और ये वापस बहुत ऊपर तक जाना है, मुझे पता है इस चीज का, यहाँ से नजर आता है साफ साफ, पता होने का मतलब ये है, आ, बाकी कुछ नहीं। उसके बाद में ग्लैक्सो की बात करें तो ग्लैक्सो में ये एक अच्छा सा राउंडिंग था और ये छोटा सा अच्छा सा ब्यूटीफुल राउंडिंग था। तो ये सारे इंडिकेशंस हैं। और गॉडफ्रे फिलिप की बात करें तो यहाँ तो राउंडिंग की कमी ही नहीं है, लेकिन उस पर्टिकुलर टाइम पर जो राउंडिंग था मैं आपको बता देता हूँ, दैट वाज दैट राउंडिंग. उसके बाद में एक और राउंडिंग बना जो कि ये राउंडिंग है, और ये और अपने आप में अगर देखोगे तो ये इतना बड़ा राउंडिंग है कि ये वापस मुझे यहाँ तक नजर आता है। गॉडफ्रे फिलिप 1482 तक नजर आता है, 50% का तो यहाँ से स्कोप है। लेकिन उसके बाद में आईएफबी इंडस्ट्रीज बहुत ही अच्छा सा एक छोटा सा राउंडिंग था। ये छोटे-छोटे राउंडिंग अपने आप में इंडिकेटर्स होते हैं कि इस स्टॉक ने ऊपर की छलांगे लगानी है और ऊपर बढ़ते जाना है। तो ये सारे वो राउंडिंग्स हैं जिसके बेस पर सिंपली क्या देखा कि कंपनी कैसी है। ओके, बजाज कंज्यूमर जिसका बजाज आलमंड ऑयल आता है और अपने आप में अच्छा है, और नो मार्क्स भी इसी का ब्रांड है, तो अच्छी कंपनी है, डिमांड है, ओके। और ये राउंडिंग बना खरीद लिया। सेम बीएएसएफ अच्छी केमिकल कंपनी है, इंटरनेशनल कंपनी है और राउंडिंग बना ले लिया। बर्जर पेंट अच्छी कंपनी है, बिजनेस की ग्रोथ है, राउंडिंग बना फिर से ले लिया। ब्लू स्टार हमें पता है एसीज की और डिमांड इतनी ज्यादा बढ़नी है इस कंट्री में जहां पर 40 डिग्री टेम्परेचर आम बात हो जाती है, 10 महीने गर्म रहता है यहाँ पर मौसम, तो राउंडिंग्स बने ले लिया। सेरा सैनिटरी वेयर हमें पता है कि बहुत डिमांड है, ले लिया। और उसके बाद में कोल इंडिया ना राउंडिंग था ना बहुत ज्यादा डिमांड थी, गलती थी और गलती की भरपाई भी कर रहे हैं। जिलेट राउंडिंग है, उसके बाद में चलना शुरू हो रहा है, डिमांड है। ग्लैक्सो डिमांड है और राउंडिंग था, ले लिया, अच्छा है। गॉडफ्रे फिलिप राउंडिंग है, उतना ज्यादा अभी कुछ नहीं किया, माइनस में है, यहां से राउंडिंग से जब लिया था कोई बात नहीं, लेकिन अभी स्कोप है। आईएफबी इंडस्ट्रीज अगेन राउंडिंग है और ये होम अप्लायंसेस बनाते हैं तो डिमांड भी है, आगे चल के इसने गेन भी दिया। तो ये एक बड़ा सिंपल सा तरीका है यार, बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस मार्केट में पैसा कमाने के लिए कभी नहीं है। छह महीने में सिंगल पोर्टफोलियो बनाया, दस शेयर्स में उसको इक्वली पैसा डिवाइड किया, यहां पर लगाकर उसको छोड़ दिया, 44% का गेन है। अभी क्या करना है कि जो इन कंपनीज में जहां पर राउंडिंग अभी भी है और शेयर ऊपर नहीं गया है उनमें बने रहने की जरूरत है, और जो राउंडिंग के बाद ऊपर भाग गए हैं उनको छोड़ देने की जरूरत है। जैसे ये है जिलेट, जिलेट अभी राउंडिंग बना के लगातार उतना ऊपर नहीं गया है, इसको रोक सकते हैं। उसके बाद में ग्लैक्सो बहुत ज्यादा ऊपर नहीं गया है, इसको रोक सकते हैं। गॉडफ्रे फिलिप ऊपर नहीं गया है, इसको रोक सकते हैं, और बाकी सारे ऊपर भाग गए हैं तो उन सबको निकाल सकते हैं। और दूसरे उन कंपनीज में जहां पर हमें पता है कि अच्छे प्रोडक्ट्स हैं, ऊपर जाने की पूरी पूरी प्रोडक्ट के हिसाब, प्रोडक्ट के हिसाब से, कंपनी के हिसाब से ऊपर जाने की उम्मीद है और राउंडिंग बन रहे हैं, उनको पकड़ो। मैं बताता हूं साल का 40-50% इन राउंडिंग के बेस पे मार्केट ऊपर जाए या नहीं जाए फिर भी बनता है। अभी तो मार्केट ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया, मार्केट में रैली आई, लेकिन बिलीव मी अगर मार्केट में रैली नहीं भी होती ना और निफ्टी अगर ओवरऑल साइडवेज होती तो भी मार्केट में उतना ही पैसा बन रहा होता इन राउंडिंग के बेसिस पर। राउंडिंग पैटर्न की इतनी बड़ी पावर है और इसको देखना बड़ा आसान है। आ, लेकिन दिक्कत कहाँ होती है? दिक्कत ये होती है कि हम सिस्टमेटिक अप्रोच नहीं लेकर आते।
उसका रिजल्ट क्या निकलता है कि यार जिलेट में देखा राउंडिंग और राउंडिंग देख के इसमें बहुत सारे पैसे लगा दिए, या फिर हमने बाकी गॉडफ्रे फिलिप में राउंडिंग देखा, हमें पता है कि यार स्मोकिंग तो लोगों ने बंद करनी नहीं है और जितने लोगों ने बंद करनी है उससे ज्यादा नहीं स्टार्ट कर देनी है और इन्होंने प्राइसेस लगातार बढ़ाते रहना है, तो ये वापस ऑल टाइम हाई पर तो जाएगा ही जाएगा, क्योंकि इसके डिमांड भी है और नेट प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी अच्छी है उन सब के बेसिस पर। तो अगर इसने राउंडिंग बनाया ऊपर जाएगा, लेकिन सारे ही पैसे एक में लगा दिए। मैंने अक्सर एक गलती करते सबको देखा है, जिन लोगों के अकाउंट में बहुत बड़े लॉस हुए हैं ना, वो उन्हीं शेयर्स में सबसे ज्यादा हुए हैं जहां पर उनके पोर्टफोलियो में 5 या 10% से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट थी, या फिर वो कंपनीज बहुत बेकार थी। मुझे कोई भी एक भी बंदा ऐसा बता दो जिसने ग्रेट कंपनीज में लेस देन 10% एक स्टॉक में पैसा लगाया हो और 200 दिन के मूविंग एवरेज के नीचे उन्होंने परचेज किए हो और किसी का भी लॉस हो। आज की तारीख में एक भी बंदा अगर ढूंढ कर भी ले आओगे ना, तो मैं आ, मतलब सीरियसली उस चीज को देखना पड़ेगा कि कैसे हुआ ये, वो अपने आप में एक केस स्टडी बन जाएगा, एक भी बंदा जल्दी से मिलेगा नहीं। ग्रेट कंपनीज 200 दिन मूविंग एवरेज के नीचे परचेज करना और एक स्टॉक में 5 या 10% से ज्यादा नहीं लगाना और उसके बाद भी एक साल में 6 महीने में लॉस होना उसके पोर्टफोलियो में, ऐसा हो ही नहीं सकता। यहां पर जो लोग इसको सट्टा कहते हैं ना, ये सट्टा है नहीं, इसको सट्टा बनाया हुआ है। सट्टा क्यों बनाया हुआ है? क्योंकि हमने इसमें समझदारी से काम ही नहीं करना, हमने बस किसी के भी कहने से कुछ भी खरीद लेना है, चाहे वो प्राइस कुछ भी हो। कुछ भी प्राइस पे करने के बाद में उसके हर्जाने जो भरने पड़ते हैं ना, वो बहुत बड़ा हर्जाना होता है और वो कभी भी अच्छी चीज होती ही नहीं है। तो यहां पर मेरा 2021 के लिए आप सबके लिए एक ही मैसेज है, अच्छी कंपनीज में काम करो, डिसिप्लिन अप्रोच से काम करो। आ, मैं तो ये कहता हूं 5% से ज्यादा एक में मत लगाओ ना यार, 20 स्टॉक में पैसा लगेगा, 20 स्टॉक में पैसा लगाने के बाद में अच्छी कंपनीज में अगर 20 स्टॉक में पैसा लगाना लगाए ना, और वो भी सस्ते प्राइस पे लगाए, तो सस्ते की जब यहाँ पे डेफिनेशन आती है तो इसको चेक करना, देखो दो तरीके से आप चेक कर सकते हो, दोनों में से कोई एक भी पैरामीटर अगर मीट हो रहा हो ना तो आप पैसे लगा सकते हो। जैसे एक पैरामीटर है 200 दिन के मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड अगर शेयर कर रहा है, कंपनी यहां पर ग्रेट होनी चाहिए, ये फर्स्ट कंडीशन है। सेकंड कंडीशन क्या है, या तो दो, दो, 200 दिन के मूविंग एवरेज के नीचे हो या ऑल टाइम हाई से 30% से ज्यादा नीचे हो। अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन मीट होती है ना, आप बेफिक्र होकर 5% उस कंपनी में लगा सकते हो और इस स्ट्रेटजी के बेस पे लगातार लाइफ टाइम पैसे कमा सकते हो। वैसे मैंने आपके साथ एक और प्रॉमिस किया था कि आ, हम 31 दिसंबर को या 1 जनवरी को एक Facebook Group क्रिएट करेंगे, तो वो Facebook Group मैंने क्रिएट कर दिया है और उसका नाम रखा है Trading with vivek का। तो अगर मैं आपको बताऊं तो आपको दिखा देता हूं Trading with vivek का Facebook Group क्रिएट हो चुका है और अगर आपको इसको ज्वाइन करना है तो simply Facebook dot com groups slash group slash trading with Vivek इसके ऊपर जाएंगे आप ज्वाइन करने के लिए, इसमें डालेंगे, मैं उसको अप्रूव करता चला जाऊंगा। तो यहाँ पर हमारा मकसद एग्जैक्टली सेम है जो मैंने पहले भी बताया था, मैं आपको पढ़ के फिर से बता देता हूं। Hi there, welcome to the group. Let's make this group Trading with Vivek a family of 3 crore members. Our aim is to become financially free, happy, healthy and wealthy. Let's support each other in this endeavor. We need to maintain respect towards all group members. May God bless us all. तो ये हमने करना है और हम सब ने इसमें पार्टिसिपेट करना है। और इस ग्रुप को बनाने का जो मेरा मेन मकसद है, यहाँ पर रिकमेंडेशन देना नहीं है, यहाँ पर कुछ और नहीं है। इसका मेन मकसद है सारे क्वेश्चन एंड आंसर्स को आ, लेकर आना। आप लोग क्वेश्चंस पूछेंगे और हम सब उनका रिप्लाई करेंगे और सबके सारे क्वेश्चन, सारे डाउट्स यहाँ पर हम क्लियर करने वाले हैं। तो सबको ज्वाइन करना है इसको और ज्वाइन कराना भी है। तो यहाँ पर हमने सिर्फ खुद को अच्छा नहीं बनाना, बिलीव मी, अपने सारे नियर एंड डियर वंस को सबको अच्छा बनाना है, सबको यहाँ पर ज्वाइन कराना है। ये हम सबको एक्शन लेना है। और यहाँ पर इसका मैं जो लिंक है उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप ज्वाइन करो इसको, इसको बड़ी फैमिली बनाएंगे और चक दे फट्टे करेंगे यार। 2021 में सबका गेन मोटा होना चाहिए, 30, 40, 50%, 60%, 70% भी आना चाहिए। और सिर्फ और सिर्फ इक्विटी ट्रेडिंग से हम ये करके दिखाएंगे। बस आप कहना मानते चलो, कहना मानते चलो का मेरा मतलब यहां पर है सीखते चलो और अपने सब साथ में लोगों को जोड़ते चलो, सिखाते चलो। I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com. Wish you a very happy new year. कल फिर मिलेंगे नए साल के दिन एक नई वीडियो के साथ, जिससे हम अपनी लाइफ को बेटर कर सकें। तब तक मजे करो यार।